बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel S K Khan guidance and motivation. आज की मेरी वीडियो ISSB के रिलेटेड है और ISSB का जो पहला दिन होता है वहाँ पे जो जो प्रोसेस होते हैं तो मैं आपको वो डिटेल के साथ बताऊँगा कि वहाँ पे क्या क्या होता है। सबसे पहले कि वहाँ पे क्या क्या होता है। सबसे पहले आपका जो कॉल लेटर होता है, कॉल लेटर लेके आते हैं तो आपका सिलेक्शन सेंटर कोई भी होता है, वो ISSB मलीर सेंटर है, कोहाट है, क्वेटा है या गुजरांवाला, जो भी होता है तो आप कॉल लेटर लेके अपनी ज़रूरत का सामान वहाँ पे लिखा होता है कि आपने ये ये चीज़ें साथ लेकर आनी है, तो वो सामान लेके आप वहाँ सेंटर पहुँच जाते हैं। एंट्री करा के आप आगे जाते हैं, आपके पास जितना भी सामान होता है तो वो उनकी प्रॉपर चेकिंग करते हैं। आपका मोबाइल वहाँ पे जमा हो जाएगा, नेल कटर, रेज़र, इस तरह की कोई भी चीज़ें हैं, मसलन जो आलात वगैरह हैं तो वो आपको अंदर ले जाने की इजाज़त नहीं होगी। टैबलेट्स वगैरह हैं, मेडिसिन वगैरह जितनी भी हों तो वो आपसे वहाँ पे ले लेंगे, जमा कर लेंगे, आखिरी दिन आपको दे देंगे। जब आपकी नाम लेटर लिख देंगे तो आपको एक नंबर देंगे, पर्ची देंगे आपके साथ, तो आगे से एंट्री करके आपको रूम अलाट कर दिए जाएंगे। जैसे आप रूम में पहुंचेंगे, अपना सामान ला कर के अंदर रख के आपको बता दिया जाएगा कि आप अपना डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो लेके और ब्लू बॉल पॉइंट्स लेके हॉल में पहुंच जाएं, जिन्ना हॉल में। जैसे आप जिन्ना हॉल में जाएंगे तो वहाँ पे आपको चेयर्स पे बिठा दिया जाएगा और आपको चेस्ट नंबर जो हैं अलॉट कर दिए जाएंगे। तो पहले दिन जो है आपको तकरीबन चार घंटे लगते हैं, वहाँ पे सारा दिन जो है बायोडाटा फॉर्म फिल करवाते हैं। बायोडाटा वहाँ पे तीन प्रोसेस होते हैं, डिप्टी कमांडेंट होता है यानी डिप्टी डिप्टी प्रेसिडेंट होता है, जीटीओ के होते हैं और साइक के जो होते हैं ना टेस्ट, वहाँ के जो बायोडाटा फॉर्म्स होते हैं वो फिल होते रहते हैं। तो मेरी बात एक माइंड में रखिएगा कि आपने उन फॉर्म्स के अंदर जो भी लिखना है तो आप अपने माइंड में जहन नशीन कर लीजिएगा। बाकी तीन दिन के जितने भी टेस्ट होंगे, इन्हीं आपके इनिशियल जो बायोडाटा फॉर्म्स होंगे इनके इर्द गिर्द घूमते रहेंगे और इन्हीं से आपसे सवाल किए जाएंगे। और आपको अपने बारे में हर चीज़ पता होनी चाहिए, आपका वेट कितना है, आपकी हाइट कितनी है, आपके कलर ब्लाइंडनेस यानी जो कलर कौन से कलर है, ब्लैक है या ब्लू है, जो भी है, ब्राउन कलर की हैं, तो आपके वालिद, आपके बारे में आपको ईच एंड एवरीथिंग का पता होना चाहिए। आप स्पोर्ट्स कौन सी करते हैं, आपकी हॉबीज़ कौन सी हैं, आप कहाँ पे पढ़ते रहे हो, आपके मैट्रिक में इंटर में मार्क्स कितने हैं, परसेंटेज कितनी है, बायोमास इंडेक्स कितना है, इस तरह की जितनी भी इंफॉर्मेशन है तो आपको आपके बारे में पता होना चाहिए। आपकी फैमिली के बारे में आपको हर चीज़ पता होनी चाहिए, आपके कितने बहन भाई हैं, जितना भी डाटा है आपको अच्छी तरह से याद होना चाहिए और हमेशा ये चार दिन आपको रट्टा होना चाहिए।
उसके बाद तकरीबन सात बजे आपको वो फ्री कर देंगे। आप आएंगे, मगरिब की नमाज़ पढ़ेंगे और खाना खाएंगे। उसके बाद आप फ्री हैं, इंडोर गेम खेलें, वहाँ पे टेबल टेनिस है, टीवी है, गेमिंग वगैरह हैं और वहाँ पे चाय मिलती है, कंटीन पे जाएं या कुछ लोग टेरेस पे चले जाते हैं, कुछ ग्राउंड में आ जाते हैं। हर तरह का यानी इंजॉय करने का मकसद, इंजॉय करने की चीज़ें अवेलेबल होती हैं इंडोर जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, तो आप रिलैक्स करते हैं अपने आप को। कुछ लोग दोस्तों के साथ गपशप भी लगाते हैं। और 10 बजे अंकल आ जाते हैं कि भाई लाइट्स ऑफ टाइमिंग है, तो आप प्लीज़ सो जाएं। तो यहाँ पे मेरी वीडियो का इख्तिताम हुआ। आज पहले दिन की वीडियो हुई कंप्लीट। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको डे टू के बारे में बताऊंगा कि वहाँ पे क्या क्या होता है। तो मैं अब आपसे एक रिक्वेस्ट के साथ इजाज़त चाहता हूँ कि मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और शेयर करें, बेल आइकॉन को बटन को दबा दें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो जो है ज़्यादा से जल्द से जल्द आप तक पहुँच जाए। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपका दोस्त एस के ख़ान।